कोई समय देले हुकम होया है कि नानक्षाई क्लेंडर हते सम्मत पाइंसो पुचुंजा अनुसार जो चेत मेने तुँ नवे साल दी साधी रमता हो दी है जिस प्रती सेथ सनु गुर्बानी वीच मिल दी है तन साइब शिरी गुर्ण साइब दे वीचु मिल दी है गुर्ण साइब जी दी बानी अनुसार गुर्मत दे परी पेख दे वीच नमे साल दा कंसेप्ट इस प्रती कुछ विचारां आपा साजिय करन दा यतन करांगे जदो उसी देख दे हां गुर्ण साइब जी बानी विचार साध पढ़न दा यतन कर दे हां ते बारा माँ सिरलेख खेट सानू दो रचनावा पढ़नू मिल दियाने एक रचना है जड़ी गुर्णान पाथ्षा जी दी उचारन कीती हुई है तुखारी राग देविच जिस दा सिरलेख है तुखारी च्छंत मेला पहला बारा माँ दूजी रचना है जो वदेरे पर चलत है और ए दुखांत भी ऐसाड़ा कि आसी किवल किसे खास बाणी नू केंवरी जादा इस टांगदे नाल पर चलत कर दे हाँ तो बाकी बाणी आदे प्रती सानू को बहुत वाक्वित नहीं होंदी तुखारी राग दी जे अंतर जो गुरु नानक पाच्छा जी दी वचारन कीती बारा माँ दी बाणी है उस दी विचार बहुत काटों दी है विरली ही किदे पड़ी भी जान दी है या विचार उस दी आसी सुन दे हाँ पर माज राग दे विच गुरु अर्चन पाच्छा जी दी बाणी ओव धेरे पर चलत है बाणी दे विच अंतर कोई नी कोई भी बाणी होवे लेकरन चाहिदा ता ए है कि अगर आसी विचार करते हाँ दे इना दो हाँ रागां दे वी तुखारी राग दे वी ते बारा माँ जी दी माज राग दी बाणी है तो खैर ए दुखान ता है साड़ा कि ऐसी इस प्रती कोई जादा सोच देनी तो पहली रचना जेड़ी है गुरू नानक पाथचा जी दी है तुखारी राग देविच दूजी रचना जेड़ी है बारा माँ माज महला पंजमा कार चोथा ए रचना है माज राग देविच जेड़ी वधेरें पर चलता है जिसना हमें जिकर कीता है गुरू अरजन पाथचा जी दी लेकन क्योंके बाणी जो राग दारत है तुखारी राग गुरू गनसाब जी दी बाणी दे अंदर रागां करम अनुसार बाद भी चाहूंदा है इसलिए गुरू नानक पाथचा जी दी रचना जेड़ी है बाद भी दरज़ है ते ग्यारा सो आठपने ते उस दी अरमता साथ आठपने तु अरमता हुंदी ये लेकन माज राग दी बाणी क्योंके माज राग पहले यहुंदा है इसलिए गुरू अरजन पाथचा जी दी जी रचना है माज राग दे विच ओ एक सो तेती पने तु अरम हुंदी ये जदो आसी सरलेख वेख दे आए ना दो आँ बारा माँ दो हंदे ऊपर सरलेख है तु खारी छूनत महला पहला बारा माँ ते इथे बारा माँ माज बारा माँ माज महला पंजबा कार चोथ था 2.80, 10 के सिंसार ने जब प गोलक विग्यानिया ने जिड़या एक साल दा समा थी मन दे हां एक साल दी इकाइ दा समा थी मन दे हां जिस दे वीचे मन जान दा है के तरती सूरी दौाले चकर कट दी है तिन सो पैंट बटा एक बटा चार असी जड़ा लेया वाई की काई है ओ साल दा समय जड़ा पो गोलक विग्यानिया ने नियत कीता जिसने बारा महिने ने तो गुरू साहिबान ने उस समय नो लेके सानू एक सेथ बख्षिश कीती है के साधी जिन्दगी दा समय जड़ा बतीद होई जानदा है इस समय नो अपां सफला किस टांग देनाल करना है ए गुरु साहिबान ने सानु सेद बक्षिश की ती इना दोहां रचनावां दे बीचा और जदो आसी पढ़ दे हां चेत दे मेने तो रम्पता हों दिये जब बारा माँ दी बानी दी विचार अपा होर खुलके करिये तो बहुत सारियां सेदा या ग्यान सानु बक्षिश होंदा है गुरु साहिबान इस प्रतीद दें दे है एक ता ए है कि इस साल दा समा एक मिथ्या गया एक काई लेगी इस समा बतीत होई जाएगा असी समा सफला के में करना है दूजी एक सेद होर मिल दी है जिसनों गुर्मत पर पेक दे वीच या विलखन दे वीच असी बेख्या जाए ते जे असी साल दी काई लेणी है क्योंके असी समय दी बंदिश दे वीच हां जे साल दी अपा इकाई लेणी है ते साड़े साल दी अरंपता जेड़ी है ओचेत महीने तो होईगी जे मैं आज आसी देख दे हैं क्लेंडर जेड़ा चलता है अग्रेजी क्लेंडर जैनवरी तो आसी दिसंबर तक जान दे हां लेकर गुरू साइबान ने सानु इना बारा माहा दी रचनावा राहीं एस सेथ भी बक्षिश कीती है कि जे अपा साल दी काईदा एक समा लेना है समय नो बनना जरूरी है ते फिर साड़ी इस साल दी अरंपता जेड़ी या चेत महीने तो होईगी ते फलगुन ते इस दी समापती होईगी ते चेत महीने तो लेके फगन तक जड़ा या फलगुन तक जड़ी जड़ा शबद गुरू साइब ने लिया बानी दे अंदर इस साल दा समय बतीत होईगा ते इस साल दे समय दे विच आप असी किस टांग दे नाल परमातमा दे नाल जुड़े रेना ए मुखु देश है इना रचनावांदा जे में गुरू साइब अरम कर दे है चेत गोबिंदा रादी है होई अनंद कना संत जना मिल पाई है रसना नाम पना चेत गोबिंदा रादी है होई अनंद कना जे चेते मीने राही पाप ए जड़ा समा चेते मीने राही बतीत हो रहा है जे असी परमातमा दे सिफसलादे नाल जुड़ जाएए उस दे गुणादा गाइन करिए रभी सिफसला दे नाल जुड़ जाएए संत जना मिल पाईए रसना नाम पणा गुर्मुखान दी संगत दे विच रहके इस रसना दे नाल नाम जप दे रहिए जप दे रहिए ते फिर की होएगा चेत गोबिंद रादिया होवाई अनंद कणा बहुत अनंद सानू मिल सकता है असी उस आत्मक शिकरता ते पहुंच सकता है जड़े सुखदी गाला सी शबद दे विच विच विस सर्वन कीती है आत्मक सुखदी गाल या अनंद दी गाल और गुरु साहबान ने इना बारा महिने रही इना नू संबोदन कर दे हुए सानू हार एक मेने रही अपां किस टांग देना जुड़े रहना है ओ गुरु साहब ने गाल कीती है जिवें गुरु साहब वैसाख मिने विच कहन दे है वैसाख तीरन क्यों वाडिया जिनना प्रेम विचो केंदे ओ ना नू जी विस्तरी नू किमें तीरज मिल सकता है जिनना भी छोड़ा प्रमात्मा ना लू प्या होया है पावे है कि आसी प्रमात्मा ना लू जे दूर हा ते फिर साड़े जीवन दे विच ओ अनांद नी बन सकेगा ते जे आसी मिलाप कर दे है ते फिर अनन्द में यह वस्ता है ऐसे तरह जादू आसी ए पूरे मिहने गुजर दे जान दे है बैसाख है जेट है हर जेट जुड़नदा लोड़ी है जिस अगए सब निवन कि ओ प्रमात्मा जिस दे आगए सारे निवन देने उस दे लोड उस दे नाल मिलाप दा कोई टंग तरीका लबी है कहांदे उस तरीके नाल ताके वो मिल जाए सानू ऐसे तरह गुजर साइब कहांदे हर जेट जुड़नदा लोड़ी है जिस अगए सब ने वन तरहाद मिलें बपाइब कोई उस अगए जिस नोँ असार के आज जान दा आसार 55 त्विक 15 लगा हर ना न जिन न पास असार दे मिलें वसी देख देख दे हैं के तपश है जेट आट जेट आर दे मिलें लेकिन केंदे तप शुनानों तांग कर दी है जिना दे ना जिना कोल खसम नहीं है मालक अबू नालू जड़े टुटे होए ने विछडे होए ने तो इस तरीके दिनाल गुरु साहिब सानों एक सेथ बक्षिश कर दे आए इना पावन रचनावा रहीं के साड़ा समा के में सफलोवे और फलगुन ते जाके फिर गुरु साहिबो ही गल कर दे है फलगुन अनंद उपार जना हर सजन प्रगटे आए चेत गोबिन दा रादिया होए अनंद करना फल्गुन अनांदू पार जना हर सज्जन प्रगटे आए बाई चे तू लेके तेरे महिने इस जीवन दा एक साल दा समा ते गुजरदा जाएगा जै ठाड सावन पादो असु कतका आएगा लेकन एस समा गुजरदा जाएगा जे तू जुड़या हुए है परमात्मा दे नाल ते फिर की होएगा फगन दा महिना बार ला खीर ला महिना ते तेरा साल के में बतीत होएगा तेरे हिर्दे का अर्दे विच जड़ा है ओ अनांदी अनांद पैदा होएगा हर सजन प्रकटे आए ओ हरी सजन जेड़ा है जिस दे मिल आप कीते अनांद है क्योंके अनांदा सोरस परमात्मा है अनांद मूलत आयो पुर्खोतम आसी पढ़ दे हैं बानी दे अंदर अनन्द अनन्द या तक गुरू है जहां परमात्म है अनन्द अनन्द सब को कहें अनन्द गुरू ते जाने या तो गुरू दी शर्ण दे विच अपना रहें दे यां गुरू दी शर्ण दे विच रहके प्रबू दी सिफसला उस दा जास उस दा गाइन कर दे यां कर दे या ऑना इना इत्ना पत्थां दे मकाना दे जड़े या सी बनाए होएने इना दे विच्वी अनंद बने आ रहा सकते। ज़िए साड़े अंदर अनंद है तो बार भी अनंद है। गुरु साहब इस्तरी के दे सेद बक्षिश कर दे है। लेकर इथे गुरु साहब आणने एसे त किर्टी दी गाल उदारन दे के सानू के कैने जिमें चेत मिने दे वीच बसंता हूं दी ए फुल खिड़ दे टानिया दे नाल रुखा दे नाल पते लगदे फुल छोटे छोटे लगदे कैने इसे तरह जैसी उस परमात्मा दे नाल जुड़ जाईए ते साड़ा भी तानमान जिस दे वीच आसी फसे हुए हैं आसी कोई दिन मिथ लेंदे हैं चंगा कोई मिहिना मिथ लेंदे हैं चंगा खास दिना दे उपर कुछ खास करम कर दे हैं साड़े लई चंगे ते मारे दिन भी ने शुब ते आशुब दिन भी ने एसे तरह आसी इना दिना दे उपर फिर आशे दिना ना ही चाहिए है, आशे दिना दे वी दिना दे फसे होयाँ, चक्रा मी फसे होयाँ लेकर को एक दिन चंगाय जा मारा है और इस दी इस दा संबंद गुरु साहिबान ने सानू कोई बारा महिने तक सिमत नहीं रखिया क्योंकि ज़दि असी जदु असी ना रचनावादी गल कर दे हैं जे माज राग दी गल करिये ते साल दे बारा महिने हो दे है ते जे बारा मेहने तक गुरु साहब फोकस कर दे भैसे साधेली बारा मेहने कोई खास ने ते फिर बारा मेहने शब्द उचारन करना है उन्हानों संबोदन करके गुरु साहब बाणने ज़ड़ा माजराग देविच रचना है गुरु अरजन पाथशा जी दी उस दिए आप सारे जान दे ओ, चोदा शब्द जा पोडिया ने, अरंब कर दिया, गुरु साहब किर्थ करम के विछडे, कर किर्पा मेलो राम, के सचे पाच्छा, आसी अपने करमा करके तेरे नालूं, विछडे होए हैं, विछोड़ा पै चुका है, विछोड़े कारन दु जिन जिन नाम ते आया, फोकस की है, समा दे गुजरदा जाएगा, फोकस एए है, विछडे हो यां, तेरे नालूं, ते जिड़ जिड़े परमातमा दा नाम जपदे जानगे, उना दे ए दिन महीने साल सफले होंदे जानगे, पावु न दा जीवन दा समा सफला मनया जाए जिन जिन नामते आया तिन के काईस हरे उते गुरु साहब ने फिर एक अल किती कि महादिवस मूरत पले जिसको नदर करें नानक मंगय दर्शदान किरपा करो हरे केंदे महा दिवस मूरत पले भाई महीना कोई दिन कोई महूरत पाब असी किसे मूरत चक्कर विच नहीं है दिन महीने साल साड़े सफले ने पले ने साड़े ले शुब ने चंगे ने जैसी परमात्मा दे नाम नल जुड़े होए जिन जिन नाम ते आया तिनके काहसरे उना दा जीवन मनोर्त दा कार जे सफला हो जाएगा उना दा जीवन दा समामी सफला हो जाएगा इसे दोगन आसी तुकारी राग दें अंदर वेख दें ते गुरु नानक पास्चा जी दी ओर रचना उस दे विच गुरु सहब ने स्तारा शब्द या पोड़ियां ले जाएगा उन विचार करनी है भाइ न नो आसी शब्द राही संबोदन करिए जा पोड़ियां कह सकते ह स्टारा शब्द ने उस दे बीच ओथे भी गुरु साइब अरंब करदे किर्थ करम के विछड़े कर किर्पा मेलो राम ओथे गुरु साइब कांदे तू सुन किर्थ करमा पुर्ब कमाया सिरसिर सुख सहमा देंसो तू पला कांदे के सचे पाथचा साड़ी ये बेंड़ती सुन के असी जड़े पूर्बले कर्म पाव के जड़ा में उन पिछे कर्म कीता है केंदे उन्हा जड़े पूर्बले कर्मा राही कियो है के असी साड़े सिर्दे होते दुख सुख दे लेख तू पा दिता हो है जे आसी चंगे करम कर दे हैं तेरे नाल साड़ा मिलाप है तेरी याद साड़े अंदर वसी है फिर ते आत्मक सुख है फिर ते सुख तू देंदा है ते नहीं ते जे विछोड़ा पाले है तेरे नालो अपने मारे करमा करके ते फिर तेरे हुकमा दीन की है सुक सहमा, सहमा होंदाई, दुक, सहम, डर केंदें, बस सिर सिर सोक सहमा या ता साळै सहिर दे उते सुक है पाव या सुक मान रहे हैं आसी जे तेरे न बारां बीच में हीने, सोलां, ते स्तार में शबद देविच गुरु साहब उत्थे भी कहन दे है, महा दिवस कड़ी, बे दस मां मूरत, बे दस मां रुती थित्थी वार पले, बे तु पाव होंदा है दो, दस तु पावा पन जान दे हैं सारे दस, पावे सारे बारा मीने सारे चंगे ने, सारे पले ने साड़े लई, जैसी परमात्मा दा नाम जपदे हैं, कड़ी मूरत पल साचे, आए सहज मिले, कहने आत्म का डोलता दे वीच टिक के, जैसी परमात्मा दा नाम जपदे हैं, परमात्मा दे नाल साड़ा मिलाप होया है, ते फिर बे दस मां सारे दिन, सारे महीने, सारे पल, साड़े सफले ने. इस तरीके देनाल गुरु साहिबान ने इना पावन रचनावा राहीं जो में सानु सेथ बक्षिश कीती है, ओए है, कि आसी समय दे चकर दे विच नहीं है, किसे खास चंगे ते मारे दिन दे चकर दे विच नहीं है, गुरु साहिबान ने किसे दिन दी महत्ता, किसे महीने दी महत्ता, या किसे साल दी महत्ता ने दरसाई, दरसाया की है, कि साड़े लगी समय बड़ा इंपार्टन्ट है, जो मैं आसी कह दे हैं, समय दी महत्ता दरसाई है कि समय जड़ा बतीत होई जा रहे है तेरे जीवन दा एक एक स्वास कटदा जा रहे है क्योंकि आसी काल दे के रहे हैं जड़ी गाल में पहला भी कही है परमात्मा अकाल है आसी सारे काल दे के रहे हैं इस स्रिष्टी दी रचना उस परमात्मा ने कीती है जो भी कुछ बनाया है उस सारा काल दे अधीन है समय दी चाल दी बंदिश दे विच है आसी समय दी बंदिश दे विच हाँ साड़े उपर आसी देखते हैं बच्पन भी आऊंदा है जवानी भी आऊंदी है बुडेपा भी आऊंदा है फिर सरसार तो आसी कूछ भी कर जानदे है इस तरह बाहर रुख देखो तुसी रुख असी लगाया हुए है रुख मुर्जा भी जानदा है रुख खिरदा भी है इस तरह आसी देखते हैं वीडियो वेक्षी होनी कि मैं जवाला मुखी चल रहा है जवाला मुखी चल रहा है बलकुल ओ खबर देख आया है कि पची दी किलो मीटर जिते बसती है उत्छे तक हो पौँच चुक है जवाला मुखी परमात्मा ने जड़ी भी रचना कीती है स्रिष्टी दे अंदर सारी काल दे केरे वीच है ओ अकाल है सानु काल दे केरे वीच रखे है ते गुरुस है बे सेथ बक्षिश कर दे है तेरे जीवन दा समा पल पल करदा, कड़ियां कड़ियां करदा हफ़तें करदा, दिन रात करदा महिने करदा, साल करदा, बितीत होई जा रहे है तो ए चेते रख कि ए समा तेरा जाया नहीं होना चाहिए जिमें अपाँ पढ़ दें बानी दें अंदर चेतना है तो चेतल है निश्दिन में प्रानी छिन छिन अओध बहात है फूटे काटजियों पानी अओध कट है, दिन सरैना रहे मन गुर्मिल का आई सुआ रहे अपान नित पढ़ दें जांको आई सोई बहा जो हर गुर्ते मने बसेरा निजिकार महल पावो सुक्स है जे बोर ना होई गो फेरा ए जिवन दी खेट द्वारा मिले ना मिले इस दा कोई पता नहीं ते जे समा सफला कर क्योंके मिल जगदीश मिलन की बरिया चरंकाल ए दे संजरिया असी अपने नेम दे अंदर जे अलफाज साड़े चेतन शक्ती दे विचनी आऊंदे उस अड़ा दुखान ते लेकर गुरु साथ ते समझा रहे है पही परापत मान खुदे हुरिया गोबिंद मिलन की ए तेरी बरिया अबर काई तेरे किते ना काम मिल सा संगत पज केवल ना ए तेरे जीवन दा लक्ष है मनोरत है जिस मकसद दीगाल वीर जी ने भी कीती है जे मकसद साड़ा इस जीवन दे वीच प्रापत नी होंदा ते साड़े जीवन दा समा जाई है फिर पामे कोई दिन होवे कोई मीन होवे जिनने मर्जी साल बती तो जान असी बानी दे अंदर पढ़ दिया ना गुरु अर्जन पाच्छा जी दे पावन बचन ने गुरु साहब ने उधारन बड़ी सुंदर दिती है बिन सिम्रन जैसे सर पर जारी त्यों साकत जीवे नाम बिसारी बिन सिम्रन गर्दव की ने आई साकत थान प्रिष्ट फिर आई लेकन उससे शबद अंदर गुरु साहब कहने है एक निमक जो सिम्रन में जीया कोट दिनस लाक सदा थिर थिया के तेरी उमर लंबी है छोटी है दिन कितने मिले किने स्वास मिले किने महिने तु जीवे है किने साल तु जीवे है ओ वो रखदानी मनतव कोई मनतव ता ए रखदा है कि तू उस समेदे अंदर नाम कितना को जपे है कितना को तू यतन किता है उस परमातमा दे नाल नेड़ता काइम करन दी एक निमक जो सिम्रन में जिया कोट दिनस लाक सदा थिर थिया अपा उदा अरंदें दे लिए साथ नौ साल दी उमर किनी को है किनी को उमर आए साथ साल दा बच्चा अपान देख देया उसनो ना बैड़तो नहीं उठ सकदा अपान मा चुक के तो बैड़तो उठां दी है साथ साल दा बच्चा लेकन उस साथ साल दे महान योदे उते निहां दे विच आपा चिन्वारे है क्योंकि एक निमक जो सिम्रन में जिया मानो क्रोडा ते लखा साल जी के संसार दे विच चला गया और छोटी ते वड़ी उमर मनतवनी रख दी है इसलिए गुरु साइबान ने सानू ए सेद बखशिश कीती है कि एसी एस जीवन दा समा सफला करना है क्योंकि एसी सारे काल दे केरे विच उन जेडिक अलबापा देख देया एक ते एफ पक है जो सानू गुरु साइब खशिश कर दे दूजा पक्ष है जेडा असी बेखदे आइं के आसी साल दा समा असी के नीयत कींते है जेडा चाए विग्यानियां ने कीते है जा संसार दे विछ उसी वीचर दे हैं दिरे आता साल दा समा 약간 समा हफ्थεταιां दा समा असी नीट कर दे हैं मैं पहले समय दी बानदा सी करदे सी, उक मापदे बापदे, उसे राजा सी बांदा, तिस बांदा, जाल रूंटां करदे अगा। साल ते सो साल बीत जान ते एक सदी बीत जान दी इस तरह समय दा चकर चल रहे है एक आल दा चकर साड़े उपर मंधरा रहे है ते गुरु साहब सानु ए सेथ बक्षिश कर दे भाई तू ए त्यान रखना है के समा अजाएनी जान देना उन दूजा जड़ा पक साड़े सामने होंदा है उन जदो आसी साल दी गल कर दे है साल दी एक इकाई है जड़ी गुरु साहबार ने सानु ए सेथ बक्षिश कीती है पर जे अपा एक इकाई मन लेए ते साड़ी साल दी अरंपता जड़ी है ओचे तो अपा करनी है लेकन आसी देख दे हैं कि जिस वर्ल्ड दे विच आसी रह रहे हैं आज ओड़ा कलेंडर चलदा पर आए समय दी इकाई दी बंदिश दे नाल ही कलेंडर जड़े हैं बंदे है क्योंकि कलेंडर इसे लिए त्यार किते जान दे समय दो बने जान दा है आज जड़ा कलेंडर चल रहे है जड़ा कलेंडर चल दे है जड़ा कलेंडर चल दे हैं जनवरी तो लेके दिसंबर तक है इसे तरह ज़िए आज देखिए इसलामिक वर्ड दे विच गाल करिये ते ओ चंदरमा दे नजर आउन तो उना दा साल शुरू होंदा है इसलिए जद उना दे कलिंडर दी गाल कर देया ते ओ दिन अगे पिछे आ जान दे उना दे विच वी रमजान दा मिनासी देखते हैं कदी सर्दियां विच आ जान दा इ इसे अपरिल दे विच आ जाने है कहीं ओ अगे मैं पुछ रहा सा ओ अगे कैने लगे जी अगले साल मार्च विच आ जानगे इस तरह ए दिन बदल दे जान दे हैं उन समय दे कीम आता है उन जदो आसी इस पाक नो वेख दे हां इस नो अध्यात्मक मंडल दे वीच खेतर द नजरिये देनाल तरम दी दुनिया दे अंदर वेख दे हाँपा कि साल है की ए कित्हों इस दी अरमता हों दी है खैसी मिठ्या ओया क्योंके आसी संसार दे विच रहा दे हैं ते संसार दा कार विहार चलन दे लिए कलेंडर भी बनाय जान दे समय दी बंदीश भी है समय दो असी बनला भी लन देयां लेकन ज़नों असी अध्यात्मक मंडल दे वीचिस दी विचार कर देयां ते गुरु साहब कहने दे तुसी कोई दिन नहीं दसकोगे जिस दिन नवे साल दी कोई अरमता है या कोई नवा साल है दसो केड़ा दिन है गुरु साहब कहने दे लेकन उचकर शुरू का दू होया गुरु साहब कहने दे उस चकरदा नहीं सानु पता है ये चकरदा ही नहीं सानु पता ते आसी पहला दिन के वे मित सक देयां या ध्यात्मक मंडल दी गाल है ये तरम दी नजरी दे नाल में गाल कर रहा है दुन्या भी तलते नहीं दुन्या भी तलते आसा देखे है के भई इकाई है आसी बन ले ऐसा में नू कलेंडर बना ले लेकन जदो आसी तार्म के नजरीय नाल वेक देया ते गुरु साहब कहने यारबद नरबद तुन्दू कारा तुन्दू कार सी ना धिन सी ना रैंड सी ना चन्दा ना सूरुज जा सूरुजी नहीं तर्टी नहीं तो चक्कर कदू शुरू है ना धिन रैंड ना चन्द ना सूरुज सुन समाद लगायें कहने है ओ वो सुन अवस्था भी सी प्रमात्म जदू उस दी मोज होन दी है ओ स्रिष्टि दी रचना कार देंदा है लेकन कोई नहीं जानदा है के श्रिष्टि दी रचना कदू होई ते कदू तर्पती दा चकर पहले दिन सुरुज दे आले दौने शुरू होन दा है आसी जबजी साहब दें अंदर भी पढ़ दे हैं इसने चक्कर अपना रम कीता ए परमात्मा दी मोज है उस दी खेड है कोई नहीं जानदा इसलिए जदो आसी अध्यात्मक नजरिये देनाल या तार्मक नजरिये देनाल वेख दे हैं ते कोई साल दा पहला महिना असी मित नहीं सकते लेकर क्योंके आसी समय दी चाल दे भी जह ते संसार दी कार विहार चलाउण दे लेई एस समय दी बंदिश जरूरी है इतों ही कलेंडर भी जरूरी ने क्योंके साडा पूतकाल है जिसनों आसी कहन दे हैं पास्ट साडा प्रेज़न्ट है जिड़ा हून वरत्मान है या पविक्ष है जिन्हों आसी कहने हैं फ्यूचर है पास्ट है प्रेज़न्ट है फ्यूचर है उन्हें तिन्हें चीज़ां थे आसी इस समय दिबंदिश देवी चाहँ कि मैं प्रेज़न्ट है जिम्हें आसी देख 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 जब मेरा जन्म होया मेरा Jnème कद Welcome हो इा ओ पास्ट हो इा हूं और निकल गया समा कदicem हो या केड़े दिन हो या केड़े महीने हो इा केड़ा साल हो इा ओ मेरा पास्ट सी इसे طرح मेरे उन वर्तमान दे भी जहां ए वर्तमान menu है मेरे अगे फीचर है कदू मेरी मोत नही इत वर फ्यूचर है ऐसी जे बच्चे साड़े कार दे भी बच्चा जनम लेंदा है क्योंकि आसी समय दी किमें बंदिश दे भी चाँ जरूरी भी है संसार दी कार भी आर चलाऊन दे ले अध्यात्म का मंडल इस दिनाल सहमत नहीं कोई कोई पहला दिन है कोई साल दा आसी नियत नहीं कर सकते लेकर जब उसी दुन्यावी तरते देखते हैं संसार दे वेखते हैं ते फिर की है के जिमें आसी बच्चे दा जनम लेई आसी बच्चे दा जनम है जब बच्चे दे जनम दी साड़े कोल तरीख ना होए तो डेट साड़े कोल ना होए, महीना ना होए, साल ना होए, तो आसी बच्चे दी अड्मिशन नहीं करवा सकते, बच्चा कर दू ठारा साल तो होया, उस दे को वोटिंग राइट आएगा, उनी आसी दस सकते, इना चीज़ां तो आसी वांजे रमांगे, ऐसे तरह स्कूल द नहीं है, तो कोई अड्विटीजमेंट निकल दी है, उस दे वीच और साल दिते जान दे, इनी साल दा बंदा अपलाई कर सकते, इतने तो जादा उस दी उमर नहीं होनी चाहिए, अपन देखने है, अड्विटीजमेंट दे वीच, जे साड़े को लो दिन महीना, साल ना हो बंदा, जे में आसी बेख दे है कि फैमिली है, ते कारदे वीच फैमिली जे अगर कोई प्रापटी बंडनी है, ते कारदा कोई मुखी चला गया, उस दी प्रापटी जड़ी बंडने हैं जाएगी, बच्चें दे वीच, ते उस दा ड़्ट सेटिफिकेट ना होए, ते सा साठ साल दी उमर या जड़ा इना दा सिस्टम सी BSNL दे वीच, कर दूं इस साठ साल दे होए, उस दिन रिटायर होगे, एस सिस्टम चलान दे लई, एस समय दी बंदिश जरूरी है, इत्तों ही कलेंडर शुरू हो जान दे, उन जद वासी कलेंडरा दी गाल करते हैं, आज जड़ा आसी देख दे हैं, इंगलिश कलेंडर चल दा जड़ा बोताद दे वीच, जनवरी तो लेके दिसंबर दी गालासी कीती हैं, और हर मुल्क दे, हर देश दे, कुछ नेशनल डेज हों दे ने, इमें साड़ा अज़ाद मुल्क कदू होए, आसी देख दे हैं, पंदर देख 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 करिए ते साड़े को आसी कहां देयां बोट एक लासानी इतियास है लासानी विर्षा है साड़ा उन जे इतियास आसी जे किसे समय दे वीचे रचिया है उस दी कोई डेट है उस दा कोई दिन है कोई मिहीना है कोई साल है साल दिना आल नहीं जोड़े है सानु गुरु साहिबा जोपना अपने पड़ा दे लिए, उसी तियास दी दिढ़ता अपने अंदर पैदा करन दे लिए, आसी ओ एक दिन मिठे होई ने, जरूरी ने, कोमी पदर ते, यासी गल करिए, ते कितने दिन ने साड़े, कितने या शहादता ने, कितने होर आसी पुरु मनाऊँ दे हा, खुरु साहिपने सानु ए सेध बक्षिश कीती है जे अपा कलेंडर बनाना है कलेंडर देनाल आसी जुड़े हाँ क्योंकि समय दी बंदिश दे विच हाँ ते फिर साड़ा कलेंडर जेड़ा अराम होएगा चेत दू ते फल गुंते जाके समापत होएगा उससे हिसाब देना उन आसी टपला किदे खां दे हाँ आसी कलेंडर नू अदियात्मक खेतर या तारमक मंडल दे नाल जोड दे हैं कलेंडर साड़े अधियात्मक ताल दे नाल या तारमक पद्र दे नाल इसना कोई concern नहीं है किलेंडर सिर्फ इसलिए है कि फर्द करो कि आसी पारतवर्ष दे अंदर रहे हैं या आसी किसे फॉर्ण कंट्री दे विज रहे हैं आसी अपने असाब दिनाल कुछ दिन मना सकते हैं सारी चुटियां सानूं नहीं मिलनगी हैं लेकन कुछ चुटियान नेशनल लेवल ते मिल सकती हैं, असी हैं साढ़े को ओर डेटा मिप्स हों तिस से दे सकती हैं, एक कलेंडर दी बंदिश इसलिए जरूरी है, और ज़रे सारे इतियासक ते आडे ने उस कलेंडर दे वीच आ जानगे। उस क्लेंडर दे विच आ जानगे इतों क्लेंडर दी महाता शुरू हों दी है लेकन आसी की कीता के इसनों तार्मक मंडल दे नाल जोड़ दीता और आज किदे न किदे पंबल पुसा साधे समाई दे विच प्या होये हैं क्योंके क्लेंडर जदों आसी कौम दी विलखनता दी होर भी लोड है यह अक्सर आसी दलील पेश कर दे हैं यह ठीक है जदो आसी किसे कोम दी विलखनता दी गाल कर दे हां उस दी सौवरिन्टी दी गाल कर दे हां उस समाज दी इंडिपेंडेंट सी दी गाल कर दे हां ते साड़े कोल चार पंच चीजा ने जड़ियां बढ़िया जरूरी ने सब तू पहला उस कोम दी विलक्षनता जा सोवरन्टी या आइडेंटिटी डिपेंड कर दी है कि उस कोम दे कुल अपना गरंथ होए और एक कार्ट जड़ी है गुरु साहिबान ने अपने जिवन काल दे विच पूरी की थी सानुत तान गुरु गरंथ साहब जी वरगा महान ते असीम गरंथ दिता जिस दा दुनिया दे इत्यास दे अंदर कोई सानी नहीं है अमागल अननवाली है दुनिया दा असीम इतियास जड़ा गुर्बानी दे रूप दे विच असी कह लिए कि विलक्षन हए किसे भी संसार दे इंदर जितने भी तरम ने कोई भी मुलुक किसे मची से तरके ले सकता है किवल नियुकर चाहिन है कि तरह किसे भी जीम नियुम होस्क्ता देख कोई पोडिरी और इंप हम जितों उस दी पच्छान जेड़ी है वर्ल वाइल लेवल ते या यूनिवरसल लेवल ते होए आज आसी देख देख देखे हैं कि साड़ा केंदरी तार्मक अस्थान जड़ा है ओ दरबार साथ है दरबार साथ दे आले दो आले कोई भी चीज़ कटना चंगी वापर दी है ते आसी बड़े खुश होंदे हैं दूर दूर तक गल जान दी है मारी वापर दी है आसी दुखी होंदे है ओ भी गल दूर दूर तक जान दी है देखो जी दरबार साथ दे अंदर एज गल हो गई है दरबार साब साड़ा केंदरी अस्थान है और इतियासकारे लिखदे है मोसिन फानी वर्गे या होर बहुत सारे इतियासकार करिंगम में लिखदे है के गुरु साहिब बाणने एक केंदरी अस्थान जड़ा है एक काइम करके सिखी लोकां दे कार्तक लेगे हो बाव के लोका उन्हादेना आलहोर भी बंदे आया हैं वो सारे दर्वार सा मत्हा टेकन गए इस पैशनली जड़ा है वो टेली कास्ट की दा गया दिखाया गया बतलब ए चीजा ने जड़ी है के केंदरी तार्मक अस्थान फिर ऐसे केंदरी तार्मक अस्थान तुलावा जड़े एक केंद लेकर अगे पिछे भी जड़े साड़े गुर्द्वारा साहे बाड़ने जड़े तार्मक अस्थान तार्मक अस्थान फिर वर्ल्ड वाइड लेवल ते आज देखते हैं कोई दुनिया दा कोई किसे कोने विच रहान वाला बंदा अफरीकन होए अमेरिकन होए युक्रेण होए रश्यन होए कोई बंदा होए ओ जे कुछ भी नहीं जान दा सिख तरम बारे कुछ भी नहीं जान दा गुर्द्वारे बारे कटो कट लंगर बारे जरूर जान दा है कि ए लंगर देन देने जी सिख लंगर देन देने ते लंगरी नहीं दा मिल दा गुर्द्वारे दे और कुछ भी ना जानता हो वे लंगर दी पचानते हैं पामे के इंस्ट्यूशन है साथा इस ते लाल गुर्दवारा है गुर्दवारी डेफिनिशन बहुत बड़ी ब्राडर आस्पेक्ट दे वीचे किदे गाल करांगे लेकर लंगर दी पचान जेड़ी है ओ सानू लंगर किसे भी गुर्दवारे चले जाओ पामे छोटा है बड़ा है लंगर जरूर मिलेगा रैनू था मिलेगी ए सारे बंदे सोच दे इसलिए ए दूजी गल है तीज्या है कि उस कौम दे कोल अपनी जड़िया रायनितिक शक्ति चाहिए पुलिटिकल पावर चाहिए उन करके इसलिए इसलिए करें दे सेथे ना लंगर है इसलिए दे देस 이제 रायाईश गाह रोगी है थे रोगी आ। नो था कंसेप्ट नहीं दे वैकर कुछ थावज पावर ते ओभी तास standards तरह कुछ काुछ फावर ने उसे उपर पेरा दिता थे नू पर तक रूप दे विच गुरू हर्गुबिन पाथचा जी ने छेमे जामे दे विच आके उजागर कीता संसार दे इतियास दे विच जो दू आसी कहन दे हैं के ग्यान खड़क ते लोग खड़क नू नाल रखे हैं पीरी दे नाल मीरी ना नाल रखे हैं कैइंवारी आसी बारली नजरां दे नाल कैइं चीजां वेख दे हां जो सानू नजर निए उँदियां क्योंकि साधे कोलग अनबवी घ्यान नहीं हो दा बारला संसार दे वेखेगा ओ टे महसूस नहीं करेगा आम संसारी लोग नहीं महसूस करेंगे बाइदेनाल जुड़े होई बंदे भी टपला खाजांदे हैं। बन दे टबला कहा जाँ ए लेकर आज में प्रमाल लेना एक गाल का इसी एक एंवे साथाभी प्रमान लेना खान नाम दे नाल मेरा प्रेम है प्रमात्मा दे नाल ते मेरे अंदर एक चाऊ है इह मेरी पीरी है मैं पगती दे नाल जुड़ Information अथा पगती है मेरे अंदर नेरे कि मेरे अंदर प्रेम रास है लेकर जो अगली पंक्ति दे विच गुरु साहिब कहा दे है जो तो प्रेम खेलन का चाओ सिर तारतली गली मेरी आओ पर ए सिर जड़ा सी स्पेट करना पेगा ए मेरी मीरी है क्योंकि मैं अपनी पंक्ति नो बचाऊन दे लेई मीरी दी लोड है तो गुरु साहिब ने पावन पंक्ति ने अंदर दे दीता और कोटी हूँ पीर वर्ज रहाए जा मीर सुने आता आया थान मुकाम जले बिज मंदर मुछ मुछ कोई रुलाया कोई मुगल ना हुवा अंदा किने ना पर चालाया ओ ते पीरी ते सारे ओ भी कर देशन ओक्ति करांगे पीरा फिकीरा नो बुला ले आ हमना बाद विखे जदू बाबर ने हमला कीता तो ना क्या तो अडे मंतर के से कामनी होने सुकी पीरी कामनी होनी पीरी दे नाल मीरी चाहिए ओ गुरु साहिब आने ललकार देती सी ए मीरी जड़ी है गुरु नान पाधच्छा जी ने नो जागर की ता शस्तर बद तरीके दे नाल ओवी गुरु अरजन पाधच्छा जी दे कैंड थे इस तरीके दे नाल पीरी दे नाल मीरी दा सिदान थे जदू अकाल तक साब्दी सिर्जना कर दे है गुरु हरगोबिन पाधच्छा जी 1608 दे वीचे उस दे नाल की होन है सानु के राइनितिक पावर मिलती है राइनितिक शक्ती मिलती है ते फिर उसे शक्ती दे आधार ते आसी देख देया है चार जंगा लड़ियां गुरू हर गोबिन पाधिशाजी दे वेले आसी 1670 दे विच पहली जंग होंदी है 160 साल बाद 1470 दे वी साड़ा अगाज ते ओ जंगा जिती हमी हों जदो कोई समरत था नहीं कोई गिंटी इतनी नहीं कोई सोर्स इतने नहीं ते एक पासे दुनिया दी पारी परकम फोजा मुगल सल्तनत उना दे नाल टकर ले लेनी ते फिर चारे जंगा जित जानी है उत्तु साड़ी प्रलिटिकल पावर शुर तो प्रलिटिकल पावर शुरू नहीं दी है साड़ी ते ए राइनितिक पच्छान सानु गुरू हरगो बिन पाच्छा जी दे वेले परताख रूप देवी सारे इतियास इस देवी चासी वेख़दिया संसारे कितलते सानु मिल दी है और उससे उते पैरा दें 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 ब गुरू साइबान दे समय तो ही सानु मिल गई या और उससे राइनितिक पच्छान दे नाला दे सी देखने एक कंसाप्ट गुरू साइबान ने की किता है कि अपने जिवन काल दे वीचे ही गुरू साइबान ने ए जड़ा लागो किता सी सिधानत्व के वक्वक के अंदर स आसपूर फिर किर्थपूर अनदपूर सारे नगर गुरू साइबान ने बनाए साड़ी राइनितिक शक्ती सी इसलिए इस चार चीज़ां जड़ियां ने गुरू साइबान दे समय तो सानु मिल चुकी हैं से एक काट सी साड़ी ओसी किलेंडर दी इस से तरह आसी देख द आफ परकाशित हो रही है उस दे ओपर पैरा ने ना है अकालतक साइब को देश बारे गाल कर देए उन मूर नानकशाई कलेंडर या दूजा जड़ा नानकशाई सम्मत असी कलेंडर तियार कीता है इस दा परम्पू लेखा सारे सिक समय दे भी चिपिया है इस दी गालताप हो जाए कि जिन्यावी संपर्दावा ने जिन्यावी डेरे ने ओ किस कोई वी संपर्दा चला रही है लेकन जे ओ चला रही अपनी मर्यादा तो उस देरे तक सिम्ध रहेगी बार ओ अपनी मर्यादा नो लागू नहीं कर सकती ते अकाल तक तो प्रकाशित किती जेडी मर्यार लेक्ट मर्यादब उन्हों नाभको किता जाए देखो साहँ मनन न पे सारे मनन घे अपने ऑंप एक सार्ता हो जाँ धीए एक सार्ता लए रही रैत्मर्याद। से उसने विच बड़ा काम होना ने कीता है पर जे आपा किसे पाकते होना दे नाल डिफरेंट साफ ऑपीनियन है क्योंकि आज कोम दो फार होई पे यह ते जे सानु चाहिए था साड़ी मूल संस्था या काल तक साइब उन्हानों इनिशेटिव लेना चाहिए था दोवा पक् क्यांदा है हो सगता है कि तुसी मेरे नाल सहमत ना हो जरूरी नहीं है लेकर आसी यह गाल कहन दे है के कलेंडर भी साड़ा एक विलखनता दा परतीक है वक्री आइडेंटिटी दा परतीक है जिवें गुरु गरंस है जिवें राइनितिक शक्ती जिवें साड़े केंदरी अस्थान जिमें साड़ी रात मर्यादा इससे तरह जिवें साड़ा अपना कलेंडर लागू होंदा है तो उस कलेंडर दे वीच पामें तुसी डेटा जेडिया ने रीफिक्स करो लेकर ए मुद्धा ए है कि साड़ीया डेटा जेडिया ने ओ एको ही डेट होनी चाहिए जि हर साल 14 मार्च नों ही एक चेत आए इस तरह दा क्लेंडर तुसी त्यार कर लो इस तरह हर गुरु साय बांदे गुर पुरुब इतियासिक द्याड़े शेहिदी पुरुब या जड़ आसी शेहिदी साके मनाऊ दे हां उना दिया डेटा फिक्स हो जाना सानू कोई पंबल प पुर्ण सारी कार जहिए उनन तुसी देखो जड़ा तीसरा साका वापर दाय उनने सो चुरा सीदा का लुकार जड़ा वापरे है उसी 6 जून नों मना दिया उत्वे उसी सुदी ते वधी दे चकर वीच नी पहंदे उचेह जून नों क्यों मना दिया उन्जे उसी आचाहे जी तह़ा परकाश प्रूवा लेर लगाँ पूलनोप कुछ ना कुछ जासी पंबल पूसा पाया बाए होता है जिड़ा उस दिने आल की होता किया है कि कौम बंडी पे ही एंस you एन जिड़े सड़य आगउन है तारूंग पदर थे या कोई राजनीतिक पदर ए सिदान सानू बक्षिश कीता है ओ ए है कि असी समय दी बंदिश दे वी ते जरूर हां समय दी महत्ता साड़े जीवन दे वीच है लेकन किसे खास दिन दी किसे खास कड़ी दी किसे खास पल दी किसे खास महिने दी या किसे खास साल दी साड़े जीवन दे वीच कोई महत्ता उन जड़े गुर्मत तूं सखने लोकी ने उन्हाने की किता उन्हाने कती दिसंबर नू मुराना शुरू कार दिता एक जनवरी राती बारां बचके एक मिन्ट ते पांच जकारे छड़ दे हो कहने जी नवा साल चड़ गया उन कहीं वारी आसिया चीजा चल पें दिया तुमनी किता जा सकता उन कती दिसंबर दे साब दिना ले रहे हैं कती दिसंबर नू रात नू बारां बचके एक मिन्ट ते पांच जकारे छड़ दे हैं कहने जी नवा साल चड़ गया उन उना दी चलो एक किसे हाद तक सोचे ठीक है भई लोकी जुआ खेड़ दे है शिरा देगा सानू बाकी आसी अगले साल कती दिसंबर तक पूरा वेट करिये बेच कोई प्रोग्राम ना कर इस ते विच निरंतरता चाहिए इस तरह ज़े एक चे तनू मना ले है ज़े उन कती दिसंबर मना ले वाले कैन गे बाई आसी ते क्योंके लोकी मना दे है शिराप पी रंगरल निया मान देया, जुवा खेड़ देया, आसी ते उन्हों रोके है, आसी ते मना रहे हैं, तुसी भी ते साड़ी तारस ते एक चेत नू मना रहे हो, फरक किते हो या फिर, जवाब सानू देना पेगा, उन इते गाल एह है के गुरु साहिबान ने सानू एक विलखन देती, आसी नवे साल दे चकर दे विच नहीं पेना, इस किलन्डर दी महत्ता नू दरसाउन दे लई, के बई एक चेत, चोदा मार्च, साड़ा नवे साल अरंब होया है, आसी इस टंग देनाल मनाईए, ओ जड़ा जुला साड़े उपर प्या होया है, पामे के आसी जिस व केड़ी बन दी है, ओ असानू उना उनू प्रोवाइड करना पेगा, ए महत्ता नू दरसाउन दे लई, अपने सिक समाई दे विचू ए जूला कटन दे लई, अंग्रेजी किलेंडर दा, या इंगलिश दे साब दे नाला सी चल रहे हैं, बाई एक जनवरी, एक जनवरी, न नमा साल आ गया, नमा साल आ गया, जब सानू पता है नहीं ते नमा साल दी महत्ता की है, इसले इस पाक्ति सोचन दी लोड़ है, विशा बड़ा ब्राडर आसपेक्ट दे विचे होर विचार मंगदा है, कोईपुल चुक्दी खिमा, वाहिगुर जी का खलसा, वाहिगुर एकी वाते हैं